तो एक वीडियो है जो मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है ना। ये वीडियो देखिएगा एक बार, मैं स्क्रीन शेयर करता हूं और यहां से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि किस तरह के लोग हैं हमारे बीच में और उनकी क्या मानसिकता है, वो अपने आप को कैसे सही समझते हैं। मतलब उनको लगता है कि वो जो कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, बाकी तो दुनिया बेकार है, ठीक है ना। पता नहीं कहां से शिक्षा लेते हैं, क्या शिक्षा लेते हैं। तो आपको मैं स्क्रीन पे दिखाता हूं, देखिए, दिख रहा है, ठीक है, फुल स्क्रीन कर देते हैं। तो ये आपकी स्क्रीन के सामने जो व्यक्ति दिख रहे हैं, है ना, ये ऐसे इस तरीके से हाथ में कोई कपड़ा दिख रहा होगा आपको, है ना, जो अपना पसीना पोंछते हुए, है ना। तो ये कौन है? सबसे बड़ा प्रश्न खड़ा होता है, सॉरी स्क्रीन चली गई। सबसे बड़ा प्रश्न खड़ा होता है ये है कौन? तो इनका नाम है shahrukh khan जी। ये shahrukh khan है बदायूं से, और क्या कर रहे हैं? राष्ट्रीय ध्वज, हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है उसका अपमान कर रहे हैं। देखिए,
shahrukh khan है।
ये हमारे देश में हो रहा है। आप देख रहे हैं, डर नाम की तो कोई चीज ही नहीं होती है, रिस्पेक्ट नाम की तो कोई चीज ही नहीं होती है। आप भारतीय तिरंगे को इस तरीके से उपयोग कर रहे हो, उससे अपना पसीना पोंछ रहे हो और पता नहीं क्या, और उसके बाद उसको नीचे फेंक देते हो। इसमें तो ये वीडियो यहाँ पे खत्म हो गया, मुझे तो लगता है इसके बाद शायद पैर भी मारा होगा, है ना। तो यह है स्थिति आज के वक्त में। देखिए भाई साहब पहुंचते हुए
shahrukh khan है।
और अब गिराते हुए। तो ये तो वीडियो के माध्यम से सामने आ गया, व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया गया है, इस shahrukh khan को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन ऐसा नहीं है, अब ऑब्वियस सी बात है, ये चीज बताई जाती है, अरे भाई गलती हो गई, किसी के इन्फ्लुएंस में गलती हो गई, सारी चीजें ना। अब इसके बारे में जो बोला जा रहा है कि गलती हो गई बच्चे से, है ना, ऐसा नहीं है, ये कोई बच्चा नहीं है। वहां के गांव के आसपास के लोग बताते हैं, जब इंडिया पाकिस्तान का मैच होता है और अगर इंडिया हार जाती है, इंडिया जीत जाती है, क्षमा चाहूंगा, इंडिया जीत जाती है, तब ये व्यक्ति उनसे लड़ता है, है ना, क्योंकि ऑब्वियसली बात है इंडिया जीतेगी तो इंडिया की जीत के ऊपर गांव के लोग खुशी मनाएंगे, लेकिन इसको दिक्कत हो जाती है। ये वहां पे पाकिस्तान की नारे लगाते हैं, और जब पाकिस्तान जीत जाती है तब इसकी खुशी और ज्यादा बढ़ जाती है, तब ये पाकिस्तान-जिंदाबाद के नारे लगाता है। तो ये तो हमारे देश में, हमारे भारत देश में बैठे हैं ऐसे लोग, है ना। और अभी जेल, मैं आपको ये भी बता दूं, अभी जेल जाएगा। ये हार्डकोर क्रिमिनल कैसे बनते हैं समझिए। पुलिस ने गिरफ्तार किया, ठीक है, क्या होगा, कुछ धाराएं लगेंगी, बाद में निकल के कुछ दिन बाद बाहर आ जाएगा। इसको समझ में आ जाएगा कि भाई कानून तो मजाक है आज के समय में, है ना। मैंने ऑब्वियस सी बात है इतना बड़ा काम किया कि राष्ट्रीय ध्वज का ऐसे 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 पूरा कर दिया, उसको पैरों में फेंक दिया, लगी, लेकिन पॉलिटिक्स ऐसी होती है, लोग इसके फेवर में आएंगे जो अभी भी आने लग गए हैं, और बच्चा पता नहीं फलाना ढिकाना करके इसको प्रूव कर दिया जाएगा कि गलती हो गई, माफ कर दो। इसको समझ में आ गया कि कानून में तो ऑब्वियस सी बात है लूप होल है, है ना, आराम से निकल जाएगा। ये आज के समय में एग्जाम्पल सेट करा जा रहा है, आप देख लो। आ, ऐसे ऐसे आरोप, ऐसे ऐसे नारे लगा दिए जाते हैं जेएनयू में कि भारत तेरे टुकड़े होंगे और ये सारी चीजें, देश को तोड़ने की बातें हो जाती हैं। कैसे इतना हौसला आ जाता है इनके अंदर, कैसे इनको लगता है कि देश को तोड़ना इतना इजी है? ये तो कानून इनको ताकत दे रहा है बहुत क्लियरली। गिरफ्तार होंगे, कुछ दिन में बाहर आ जाएंगे, नहीं भी आएंगे तो इनकी बाहर और वाहवाही होगी। मतलब जेल में पकवान तो मिलेंगे ही, ऊपर से प्रसिद्धि और, और जब जेल से बाहर आएंगे तो सेलिब्रिटी बन चुके हैं। अजीब बात। जेल मतलब पहले तो यही होता था ना, जेल गया तो उसकी तो भाई जिंदगी बर्बाद है। आज के समय में ये हो चुका है, देश विरोधी बातें करो, देश को तोड़ने की बातें करो, और जब आप जेल से बाहर आओगे तो आप सेलिब्रिटी हो, एक नंबर की सेलिब्रिटी हो। अरे भाई लोग इतनी मेहनत करते हैं उठने के लिए, अपने नाम कमाने के लिए। आजकल कितना अच्छा हो चुका है, देश विरोधी बातें करके आप सेलिब्रिटी बन जाओ। नहीं बेकार में स्कूल में शिक्षा लोगे, ये सब करोगे, सीधे जाओ, ये लोग शिक्षा देने के लिए बैठे, इनसे शिक्षा लो और फिर उसके बाद देश विरोधी, देश को तोड़ने की बातें करो, आप सेलिब्रिटी हो भाई, बधाई हो। और क्या चाहिए, लाखों करोड़ों तो आपको विदेश से फंड हो ही जाएंगे। हुँ? आपका मतलब आप, आपके बच्चे भूखे नहीं सोएंगे। अगर आप ईमानदारी पे चलोगे भूखे सोओगे, है ना। तो ये बैठे हमारे यहाँ पे सेलिब्रिटी बनने के लिए, लोग इनको बहुत प्यार देने के लिए खड़े हैं पहले से।